Hello friends, welcome to our channel. तो फ्रेंड्स, आज की हम वीडियो में बात करेंगे यूपी पुलिस उनचास हजार पाँच सौ अड़सठ भर्ती से रिलेटेड इम्पोर्टेंट बातें जो कि आपके सिलेक्शन से रिलेटेड है। तो फ्रेंड्स, अभी आप देख रहे हो यूपी पुलिस उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ भर्ती से रिलेटेड कुछ आ, मतलब जो है भर्ती बोर्ड की तरफ से गलतियाँ, या फिर आप ये आ, ये भी कह सकते हो कि मतलब कुछ अफवाहें प्लस बहुत सारी बातें बोली जा रही हैं, ठीक है। और फ्रेंड्स, आप आ, के बार बार ये कमेंट्स आ रहे थे कि अब हम कोर्ट जाएंगे, अब हम रिट डालेंगे कि हमारे साथ नाइंसाफ़ी हो रहा है। तो हमने आपके कमेंट्स देखे, मैंने कहा यार मतलब अगर आपको एक इन्फॉर्मेशन दी जाए तो पहले तो ये जान लेना चाहिए कि हाँ ऐसा पहले हुआ है कि नहीं हुआ है, अगर हुआ होगा तो क्यों हुआ होगा, ठीक है। और मान लो अगर धांधली ही करनी थी तो क्या भर्ती बोर्ड इतना ओपनली करेगी कि सबको पता ही चल जाए? आप खुद सोचो एक बार, है ना। तो फ्रेंड्स, हम सारे इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में देने वाले हैं और आपके भी हम कमेंट्स लेंगे कि आप क्या सोचते हो, आप क्या आपके माइंड में अभी चल रहा है, क्योंकि आपको भी यूपी पुलिस बनना है। तो फ्रेंड्स, आपका भी तो क्रिएटिव माइंड होना चाहिए ना कि आप क्या सोच रहे हो अभी। तो हम सारे इन्फॉर्मेशन और इसमें आ, मुद्दा क्या है पहले हम ये जान लेते हैं। Let's see. तो फ्रेंड्स, ये रही आपकी लिस्ट, और ये लिस्ट नहीं, ये एक बड़ा मुद्दा बन गया है क्योंकि अभी आप देख रहे हो कि हर कहीं यही वायरल हो रहा है। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरे प्रीवियस वीडियो जाकर देखोगे तो मैंने इस पर कुछ नहीं बोला है क्योंकि मुझे पता था हाँ ऐसा हुआ है और हो भी सकता है, क्योंकि ये एक दो स्टूडेंट्स को तो बुलाया नहीं जा रहा है। आप देख रहे हो स्टार्टिंग से कितने मतलब जो भी एब्सेंट रहे उनको बुलाया जा रहा है, तो हो जाती है गलती। हम आपको सारी बातें इसमें बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, ये आपकी मतलब कि कल चौबीस जनवरी को ये आपकी लिस्ट आई है, ठीक है। और लिस्ट किस लिए आई? क्योंकि list for candidate schedule for P E T, मतलब कि आपके दौड़ के लिए जो है ये आपकी लिस्ट आई, जिसमें एक सौ छप्पन कैंडिडेट को बुलाया गया। अब देखिए, बुलाया तो गया, लेकिन अभी देखो अगर आप रोल रोल नंबर देखोगे तो एक मुद्दा चल रहा है आपका I am P का, यानी कि आपके रोल नंबर में I am P वाले स्टूडेंट्स मिल रहे हैं मिल रहे हैं जो कि छः, ठीक है, छः मतलब रोल नंबर पे I am P लिखा गया है। तो आप सिंपली देख सकते हो अब आपकी स्क्रीन पर वो मतलब येलो हो गया होगा जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर पर I am P लिखा है। तो ये तो हो गई ये बात, और सेकंड बात यहाँ आ गई, ये तो मतलब हो गई ना। अब सेकंड बात यहाँ आ जाती है, इसमें ये बोला जा रहा है कि जो स्टूडेंट्स और मान लो दौड़ के लिए गए और वो not qualified हो गए तो उनको फिर से बुलाया गया, या फिर मान लो क्वालिफाई हो गए हैं उनको भी फिर से बुलाया गया है, ठीक है। जैसे कि अभी ये आप देख सकते हो अड़तालीस नंबर पर सीरियल नंबर अब ये जो है मुद्दा अभी ये भी चल रहा है कि मतलब स्टूडेंट्स not qualified हो गया है, फिर भी उसको ये धांधली हो रही है और दोबारा बुलाया जा रहा है। तो ये था आपका पूरा मैटर। अब इस पर हम कुछ बोलेंगे, ठीक है। जैसे कि पहले तो हम अपना मतलब जो भी है इन्फॉर्मेशन पहले देते हैं, उसके बाद से हम आपके कमेंट्स में लेंगे कि आप क्या सोचते हो। सबसे पहले बात करेंगे ये आपकी I am P की। तो फ्रेंड्स, अगर आप कंप्यूटर या फिर लैपटॉप पर काम करते होंगे तो आपको पता होगा कि कहीं हम मतलब जो है कहीं कहीं अगर आप एक्सेल में काम किए होंगे, ठीक है, तो अगर आप एक्सेल में काम किए होंगे तो कहीं कहीं जो हमारी मतलब लेटर्स होते हैं तो कहीं हम लिख देते हैं तो वो ऑटोमेटिक जो है कई जगहों पर ले लेता है, क्योंकि एक्सेल में फार्मूले जो है लगे रहते हैं और ये आपका काम भी उसमें ही किया जाता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, I am P का तो मतलब आप यहाँ देख सकते हो, हो सकता है, और भर्ती बोर्ड भी इतनी मतलब वो नहीं है कि ओपनली जो है ऐसा करेगी, क्योंकि अभी ऑलरेडी जो है भर्ती बोर्ड की जो भी मतलब अभी भर्तियां हैं वो कोर्ट में चल रही, तो फिर भर्ती बोर्ड तो ऐसा दोबारा गलती करेगी नहीं और ओपनली तो कभी नहीं, जैसे कि अभी आप ये देख रहे हो तो खुद आप सोच सकते हो। और नेक्स्ट बात आती है कि जिन बच्चे को अनक्वालिफाइड हो गए हैं उनको फिर से बुलाया गया है और जो क्वालिफाई हो गए हैं उनको भी फिर से बुलाया गया है, तो इसका क्या मतलब है। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल से जुड़े होंगे तो हमने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था, लेकिन अभी ये अभी और मतलब चल रहा है। तो फ्रेंड्स, पहली बात, ये जो आपके मतलब स्टूडेंट्स दोबारा से बुलाए जा रहे हैं, ये अगर हम कहें इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस वाले में सेम ऐसे ही हुआ था। जो स्टूडेंट्स क्वालिफाई हो गए थे उनका दोबारा नाम आ रहा था, या फिर आप कह सकते हो अनक्वालिफाई हो गए उनका दोबारा नाम, लेकिन जैसे ही वो उस जगह पे जा रहे थे जहाँ उनको बुलाया जा रहा था तो उनका उस लिस्ट में नाम नहीं होता था। ता, मतलब मान लो लिस्ट में नाम होगा तभी तो बायोमेट्रिक होगा, है ना। तो वो खुद वहाँ से लौट कर चले आते थे और बस ये मतलब आप ये भी कह सकते हो बस ओनली टेक्निकल इशू की वजह से जो है ये आपका पूरा जो मुद्दा है वो चल रहा है, ये जो भी लिस्ट में गड़बड़ियाँ आपको दिख रही है। तो फ्रेंड्स, अब ज़्यादा बातें ना घुमाते हुए हम ये कह सकते हैं कि ये आपकी इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस में हुई थी और अगर जिन बच्चों का दोबारा से नाम आया है, अगर आप खुद चेक करना चाहते हो तो आप खुद जाओ वहाँ, और अगर आपका नाम वहाँ मिल जाए और आपको दौड़ करा ली जाए फिर आप आकर कहना, ठीक है। ये तो हो गई ये बात। चलिए अब हम आपके कमेंट्स लेते हैं, आप क्या सोचते हो, let's see. जैसे कि अभी आप देख सकते हो कि स्क्रीन पर कुछ आपको कमेंट्स दिख रहे होंगे, ठीक है। और मैंने आपको पहले ही, अगर आप हमारे चैनल से जुड़े होंगे तो हमने आपको कम्युनिटी बॉक्स में पहले ही पोस्ट कर दिया था, तो जो भी हमारे फ्रेंड, जो भी हमारे सब्सक्राइबर्स हैं उनको पता चल गया होगा, क्योंकि उनको ही हमारा कम्युनिटी बॉक्स ओनली दिखता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और आपको भी यूपी पुलिस उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए हम कमेंट्स लेते हैं, जैसे कि अभी आप देख सकते हो, थोड़ा जूम कर देते हैं।
आप यहाँ देखो कि आ, पता है हमें ये टेक्निकल, ये जो है लालजी दुबे, पता है हमें ये टेक्निकल फॉल्ट है, फॉल्ट की वजह से जो है ये सारा जो है मैटर हो रहा है, अदर चैनल वाले फालतू में परेशान कर रहे हैं। तो हम तो ये नहीं बोलेंगे कि अदर चैनल वाले फालतू में परेशान कर रहे हैं। हाँ ये सच है कि आपका मतलब जो नेम है वो दोबारा आया है, लेकिन आप मतलब ये फिर आप ये पहले सोच लो कि क्यों आया है, कैसे आया है, पहले कभी आ चुका है या फिर नहीं, उसके बाद से भी आ, कोई जो है आपको इन्फॉर्मेशन देनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं ये एग्री करते हैं। नेक्स्ट है आपका, आप देखो ये इन कैंडिडेट को देखिए अशोक मौर्य, जो कि ये बोल रहे हैं कि मेरा भी आ गया था पिछले साल, पर वहां जाने पर रनिंग नहीं करने दी गई थी इनको। तो आप देख सकते हो सिंपली, अब आप ये खुद देखो कि जिस कैंडिडेट को दोबारा बुलाया गया है और वो गया भी, बट वहाँ उसको रनिंग नहीं करने दी गई। अब आप खुद देखो। अभी हम नेक्स्ट कमेंट्स लेते हैं। आप देखो कि टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण जो हो हो गया है। अभी आप देख सकते हो बहुत सारे कमेंट्स हैं। आप यहाँ देखो कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है कि जो क्वालिफाई हैं उनको मतलब भी इस लिस्ट में बुलाया गया है, सब टेक्निकल इशू है और कुछ नहीं। और एक दो लोग गए थे जिनका नेम नहीं बोला गया और वापस भेज दिया गया। इसे इन्होंने ये बोला है कि इसमें टोटल सत्ताईस कैंडिडेट हैं। अब आप खुद सोचो कि क्या आप भी गलत हो फ्रेंड्स। ये मतलब आ, आपको ये सोचना चाहिए कि ये बस टेक्निकल इशू के कारण हो सकता है और कोई मतलब रीज़न नहीं है। अगर भर्ती बोर्ड ऐसा करती तो इतना ओपनली भी नहीं करती। तो फ्रेंड्स बस मुझे सभी को यही बताना था और I hope कि आपको समझ में भी आ गया होगा। और अगर आपके मतलब इसके अकॉर्डिंग कोई मतलब आपके मन में अभी कुछ बातें चल रही हैं तो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में आप अपनी भी राय दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और हाँ, आपके जो भी आ, मित्र, फ्रेंड्स, भाई बहन या फिर आपका व्हाट्सएप ग्रुप या फिर फेसबुक ग्रुप हो तो आप अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो ज़रूर शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.